हालो फ्रेंट्स मैं अवितेज और आप देखे रहें अवितेज फर्मर के टेक्स आउसन आज मेरे पास जो है ओपो का एक सेट आया है जिसमें कि हमें कॉम्बो लगाना है तो हमें क्या करना है कि इसके कॉम्बो में जिसका के साथ जो फ्रेम आता है उस फ्रेम को भी हमको रि दिखाऊंगा 2019 का कि 2019 में आपका जो ओपो F1S है उसका कॉंबो कितने का है तो आप मेरे इस वीडियो को देखिए उसको लाइक करिए शेयर करिए और ज्यादा स्ब्सक्राइब करिए और अगर आपको कोई भी मुबाईल से रिलेटेट कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मेरे चैनल के तुर आके मुझसे पूछ सकते हैं मेरा वाट्सप नमबर है 7706017317 आप वाट्सप पे भी कॉंटेक्ट कर सकते हैं उसके बाद अगर आपको किसी रिलाके में आप रहते हैं जहां पे कि आपका कोई समान नहीं मिलता है तो आप मुझसे कर दीजे मैं आपको वो प अगर आपके पास कोई ओफो का एफवन सेट हो और उसका या तो स्क्रीन तूड़ जाए या तो आपकी बॉड़ी जो है यह पूरी की पूरी डैमेज जा क्योंकि कभी-कभी होता है देखे यह फ्रेम है यहां से पूरा का पूरा यह डैमेज हो गया है तो फ्रेम को भी रि का दिया गया है और डिस्प्ले के लिए का लग पता दिया गया है अब यह देख सकते हैं यह उपो एफ़नेस का कॉंबो है इसका इस सवक्त मार्केट में अगर रियल कॉस्ट देखे जाएंगे तो साड़े 900 रुपए का इस सवक्त इसका मार्केट में प्राइज है तो कि कंपनी तो हाग गोरिला ग्लास बनाती है वो फ्लेक्सिबल होता है उसके बाद आपको देखा दे इसमें आपको यह फ्रेम है यह फ्रेम भी आपका जिखिए हलका ही है यह मार्केट में आपको लगभग 200 रुपए में मिल जाएगा जैसे कभी आपकी फ्रेम जो है फ कहले फीट कर देना है उसके बाद सारा इसपीस जो एसमें भी फैटिंग वै फूरीम है यह फूरी शींग पर कीट recognized mnie दाल देना है यह मैं कर दना जो दोगा है बाद में तो इसके बाद आपको इसरा मेंले फिट बास्वेर्ट के साथ पूरा फिटिड कर देना है तो मैं आपको बनारस में अकर रते हैं वारानसी में रते हैं तो आप मेरे दुकान यस मोबाइल पर संपर्क कर सकते हैं मेरा वाटसप नमबर है 7706017317 आप मुझे वाटसप से भी संपर्क कर सकते हैं तो दोस्तों मेरे चैनल अवितेश वनवा का इंट्रेक्शन देखिए उसको लाइक करिए शेयर करिए और ज्यादा ज्यादा सब्सक्राइब करिए एक बार मैं आपको फीर से दिखा दूँ यह दिखिए ओपो एफवन का कॉं इस मूतने जो होती है फ्रिक्वेंसी वह थोड़ी सी कमजोर हो जाती है तो दोस्तों मेरे चैनल वितेश वनवा का इंट्रेक्शन देखिए मैं आपको इसी तरह का इंफ्रमेशन आपको देता रहूँगा दानेवाद दोस्ते